हमारी जीवन की गाड़ी दो चला रहे हैं जब मांगने की बारी आती है तो खाटू पहुंचते हैं और जब संकट खटवाने की बारी आती है तो मेंधिपुर दरबार पहुंचते हैं शायद आप लोगों को मालूम नहीं होगा लेकिन मैं बताऊं मुझे आपका नहीं पता हर महीने 11 खाटू और हर तीन महीने के बाद मेंधिपुर बाला जी दरबार में अरजी लगानी ही लगानी है इन तीन दिनों के लिए, तीन दिनों के लिए मेंधी पुरबाला जी और महीने की ग्यारस, शुकलपक्ष की ग्यारस, खाटु धाम को छोड़ कर, ना हमारा मन कहीं और लगता है, ना कहीं और लगेगा, और दूसरों का पता नहीं, इन दोनों दरबार की महीमा मैंने खुद महसूस करी, जब मैं पहली बार मेंधी पुर बाला जी गई थी, उस समय कृपा बहुत थी, लेकिन एक मन की शांती जिसको कहते हैं, मन हमेशा पेचेन रहता था, कुछ ना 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 कुछ दिमाग में, पचास बा यूप लोक कहते हैं कि यहां मेंदीपुड में आने के बाद संक्ट करते हैं अगर मेरा भी कोई संक्ट हो मुझे नहीं दिख रहा हो यह काटरे की जिम्यदारी अब आपकी है और विश्वास मानिए उस दिन के बाद से जो भी संकट रोते हैं वो कहां है नहीं है पता नहीं चलता क्रपा महईसूस होती है क्रपा यहां पर महईसूस की जाती है मुझे महईसूस हुई है अगर आपको भी उस दर्वार की कृपा मैसूस होती है, तो एक बार उठाईए दोनों हाथ, और मिलके तालियों के साथ, बापा जब भी जिसने तेगा नाम पुकारा है, तुने तुने उस जीवन को हाटों से सवारा है, बापा जब भी जिसने है एक बाद बताईए, बाला की महाराज की करपा तो साला सर और महिंदीपुर जाके महसूस करते हैं, हमारे खाटू इनरिश की करपा खाटू जाके गौन-गौन महसूस करता है, तू तू मत उठा, तू अभी इंजट पीस है, तूटा फुता बैठा यही बहुत है, ठीक है, इ इसके हिस्से की तालियों की जिम्मेदारी आप लोगों की है, इसने आप लोगों की हिस्से की पतानी कितनी बार धोक लगाई है, अब आज इसके हिस्से की धोक लगाने का काम आपका है, उठाईए दोनों हाथ, और मिर के तालियों एक साथ, एक, दो, जी, चाप! खोले बादा ये महराजी के, बोले भाटू नरेश के, बोले हारे के सारे के जो मांगो के मिलेगा, अरजी लगांगे देखो एक बार साम मेरे के, दरबे तो जाके देखो एक बार साम मेरे के, दरबे तो जाके देखो एक चीज़ जरूर महसूस करोगे क्या तालिया बजाओ मिलता है दूब देखो मिलता है दूब देखो वहां तिने के का सहारा मेरे कुझे धर उखर ही मेरे शाम का नजारा खाटू का शाम बाबा मिलके दो लाइने जरूर बोलना एक साथ आजा आजा शाम बाबा आजा आजा शाम बाबा आजा शाम बाबाफ तो भाजन राम जी या शाम जी के या किसी और कि क्यों का राइ जाते हैं जोट नहीं बोलेंगे आजा आजा शाम बाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाब हम प्रेमी सावरे के सौभाग है हमारा यहाँ जितने शाम प्रेमी है वो मिल के बोलना एक सार हर शाम प्रेमी बोले हर शाम प्रेमी बोले वो आरे का सहारा तुम्हें तुम्हें गर उधर जी मेरे शाम का नजारा खाटू का शाम पाबा लगता है सबको प्यारा किसमत का खेल भाई क्या कोई जान लेगा किसमत का खेल भाई क्या कोई जान लेगा है बुलंती पे सितारा कब तूट के गिरेगा गिरते को थाम लेता गिरते को थाम लेता मेरे शाम का नजारा खाटू का शाम पाबा लगता है सबको प्यारा एक और और बोलो मिलना चाहिए याही जितने लोग इधर बैठे ऐ है थर डाइलक बी ओलने का कि मुए मृका मिलना चाहिए जितने लोग इ vic जितने लोग इधर बैठे है कि बीषेश कॉक्यों पर धिशे दरजे के सारट आपकी विशेश रुची भी होनी चाहिए बजन गाने में, क्योंकि आपको विशेश सम्मान मेल, आपको विशेश अधिकार मिला है दरबार में, लोगों को किसी के घर में कुरसी नहीं मिलती, आपको बाबा के दरबार में कुरसी मिल गई, अब इससे वड़ी किसमत की बात क और मैंने रोमी अंकल के मुझ से सुना था आप लोग भी जानते हो रोमी अंकल जी को वाड़ उनके लिए जोड़दार दालिया कुर्सियों पर बैठके जिने कोई दिक्कत है जिने नीचे बैठने में तकलीफ होती है उनको तो ओके चलिए वह बैठते हैं लेकिन जो बदन में ताकत होते हुए भी जिने कोई तकलीफ नहीं है जिने कोई दिक्कत नहीं है वह कुर्सी पर बैठते हैं तो कुर्सियों पर तमाशे देखे जाते हैं किरतन नहीं किया जाता है जसे तकलीब हो भो आर रहे गिजह तो परक होना चाहिए है भाबे जी आप ही कुसम से आप ही कि भरोसे मेरी जीवन की गाड़ी चल रही है आप कसम से रिवाइटल हो आज एक बाद सोर्दार तालिया में जाओ आपके कमर में कोई तकलीफ है अब मैं अलग अलग बोलूगी तो अलग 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 आएंगे अगल जी थेवी आओ ना आप तो कुर्ते वाले हैं आप नहीं आए अचा एक बार इन सोफो को खाली कड़के देखिए कसम से बतारी हो जितना आनन्न आपको कुर्सी पर बैठके नहीं आएगा उतना आनन्न आपको तरवार में आएगा एक बर आजाओ ना आपके तखलीफ है ना आपके बगल वाले आपके भी एक क्या है अच्छा आप तो फर चलिए आप तो सीनियर सेटिसेन में आगे लेकिन आपके बगल में जो बैठे है ग्रीन शर्ट थेभी आओ आरे आजाओ मैं भी वाली नी स्प्रे लगा कि आहीं हूँ आओ मतलब थोड़ा सा कमण में दर्द हो गया तो एक कुर्सी नहीं चूटेगी मैं तो टूटे हुए हाथ के साथ पांच खिर्तन की है और ज्यादा नहीं अभी पिछले महिने ये कंदर मेरा डिस्लोकेट हो गया था अगर किसी ने देखा हो तो शायद हाथ में पट्ता लगा क कर रही थी मतलब इतनी तकलीफ बड़ाश्त नहीं है एक होता है जब एक होता है तप तप में शरीर को जब तक आप कस्ट नहीं दोगे तब तक तप नहीं होता आज तप करने का समय आया है तो अपने आपको तकलीफ देना आप लोगो पुरा लग रहा है यह तो टूटा तूटा बैठा है देखो पता नी कहां कहां से टूटा है गुरूफे नाच से तो मैंने दिये इसको यह भी दर्वार भी अगर नीचे बैठ के किर्टन कर रहा है तो डैट में इस कुछ ना कुछ भावना तो होगी ना आए है अंकल जी को बात पसंद आगी एक बार जोर दार कि लिए जोर दार तालियां होंगी तो कि आज कली